Kitchen of Bhartiya Jayeka Kavita ki rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं दिल्ली का फेमस street food की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बहुत ही कम सामान में और कम समय में बनकर तैयार किया जा सकता है। तो आइए इस रेसिपी को बनाना शुरू करती हूँ। ये मैंने दो प्रकार की दाल ली हुई है, जो मैंने पाँच से छः घंटे भिगोई है। ये चने की दाल है। अगर ये एक कटोरी चने की दाल है तो ये मूंग की दाल है जो मैंने तीन कटोरी ली हुई है। मतलब ये है कि एक हिस्सा चने की दाल का लेना है तो तीन हिस्से मूंग की दाल के लेने हैं। ये अच्छे से भीग गई है, बहुत आसानी से कट हो रही है। इसी प्रकार दूसरी दाल भी कट हो रही है। अब इसको पानी में से निकालकर ग्राइंडर जार में डालकर इसका फाइन पेस्ट बनाऊंगी। ग्राइंड करते समय पानी का इस्तेमाल ना करें, अगर ज़रूरत हो तो बहुत कम पानी का इस्तेमाल करें और इसको ग्राइंड कर लें। इस प्रकार बारीक पीस लें। दोनों दालों को इसी प्रकार से बारीक पीसना है। एक बाउल ट्रांसफ़र कर लेंगे। दाल मैंने पीस ली है। अब मैं इसमें थोड़ा नमक ऐड करूंगी, एक पिंच हींग, थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया ऐड करूंगी। अब इसको अच्छे से फेंटना है और इसे फ्लफी बनाना है। ये बैटर कुछ पतला नज़र आ रहा है। इसके लिए एक ऑप्शन है कि इसमें एक चम्मच बेसन ऐड करेंगे। ये देखिए, ये थिक हो गया है, काफ-, काफ़ी फ्लफी हो गया है। इसको आठ से दस मिनट तक फेंटना है जिससे ये फ्लफी हो जाए। अब इसके लिए चटनी बनानी है। इस प्रकार से बनाई गई चटनी का कॉम्बिनेशन इसके साथ बहुत ही अच्छा लगता है। ये हरा धनिया लिया है, थोड़े से ये एक कप हरा धनिया लिया है, थोड़े से मूली के पत्ते लिए हैं, टू टी स्पून आलू भुजिया ली है। कुछ हरे पुदीने की पत्ती लें, अगर ना हो तो ड्राई पत्ती भी ले सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हरी मिर्च लेंगे, आधा नींबू लेंगे। अब इन सभी सामान को ग्राइंडर जार में डालूँगी और थोड़ा सा काला नमक ऐड करेंगे। काला नमक ऐड करा है, इसलिए सादा नमक कुछ कम ऐड करेंगे। थोड़ा सा भुना हुआ जीरा ऐड करेंगे। अब इसमें नींबू का रस ऐड करेंगे। अब इसको बारीक ग्राइंड कर लेंगे। ये पीस कर तैयार है। गैस ऑन करके एक कढ़ाई में तेल लेंगे और गर्म करने के लिए रख देंगे। ये देखिए कितना फ्लफी है। इसको इस प्रकार चम्मच से भी इसमें डाल सकते हैं और हाथ से भी डाले जा सकते हैं। जब एक तरफ से थोड़ा फ्राई हो जाए तब ही इन्हें करछली की सहायता से पलटेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे। अगर फ्लेम तेज़ रखेंगे तो ऊपर से जल जाएंगे, लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इसको बार-बार अलट-पलट करते रहेंगे और गोल्डन कलर आने तक इसको अलट-पलट करेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको नई-नई रेसिपी की भी वीडियो मिलती रहे। इस प्रकार डीप फ्राई हो गए हैं। इस तरह करछली से निकाल लेंगे।
इनको इस प्रकार प्लेट में लेंगे और कद्दूकस करी हुई मूली लेंगे, इस पर ऐड करेंगे। मूली कुछ ज़्यादा ही इसमें डालेंगे। ये चटनी भी इस पर ऐड करेंगे, चटनी भी इस पर ज़्यादा ही ऐड करेंगे। थोड़ी सी कद्दूकस करी हुई गाजर ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो इमली की खट्टी मीठी चटनी भी ऐड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। इस तरह दिल्ली का street food ram ladoo बनकर तैयार है। मेरी वीडियो आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइक करें और इसे पसंद आए तो इसे share ज़रूर करें। Thanks for watching.